नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं एक और समाज सुधारक जिन्हें भारत का मार्टिन लूथर किंग भी कहा जाता है, अर्थात दयानंद सरस्वती के बारे में और उनके द्वारा स्थापित आर्य समाज के बारे में। हालांकि आर्य समाज के ऊपर हम एक वीडियो और लेकर आएंगे, लेकिन जो संयुक्त इनका प्रक्रम निकलता है इसलिए हमने इसको भी इसमें शामिल किया है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप भी हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। तो सबसे पहले तो हमें जानते हैं कि हमारा आज का जो टॉपिक है वो किस सब्जेक्ट से रिलेटेड है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये जानना चाहिए कि ये वाला जो टॉपिक है ये मॉडर्न हिस्ट्री अर्थात आधुनिक इतिहास का पार्ट है और बेसिकली जो सामाजिक सुधार आंदोलन होते हैं या जो पुनर्जागरण वाले आंदोलन हैं उससे लिया गया है। इसके पहले हमने राजा राम मोहन राय के बारे में भी बात की थी जिन्हें भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है, और आज हम भारत का मार्टिन लूथर किंग के बारे में बात करने वाले हैं। दयानंद सरस्वती का भी जो है अब सुधार आंदोलनों में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान रहा है और आर्य समाज ये शब्द शायद हम आज भी अपने आसपास कहीं ना कहीं कभी ना कभी हम सुन लेते हैं। तो आइए हम इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो आपको ये चीज़ें याद रखना है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इनके द्वारा कुछ बुक्स लिखी होती है और इनका जो ये नाम है, उपनाम है, ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है और UPSC और जो भी स्टेट की पीएससी होती है उसमें तो समाज सुधारक के तौर पे हमें इन्हें पढ़ना ही है। तो जो भी सामाजिक सांस्कृतिक भारत में सुधार करे हैं उनमें इनका भी महत्वपूर्ण स्थान है। तो दयानंद सरस्वती के बारे में हम जानते हैं आगे। इनका एक सामान्य परिचय देख लेते हैं। इनका जो जन्म है 1824 में मौरवी गुजरात में हुआ था और इनके बचपन का नाम का जो था वो था मूल शंकर। दयानंद सरस्वती इनका नाम बाद में पड़ा, इनका बचपन का नाम था मूल शंकर। और ये क्वेश्चन जो है MPPSC की एग्जाम में पूछा जा चुका है कि दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था या बचपन का नाम क्या है। जब हम इनका जो जन्म हुआ था हम देख चुके हैं 1824 में हुआ था, लेकिन जब ये 21 वर्ष के थे तो इन्होंने घर त्याग दिया और लगभग 15 वर्षों तक ये घुमक्कड़ का जीवन जीते रहे। ठीक है, वही वाला कंसेप्ट है सत्य की तलाश में। तो 1845 से 60 के बीच में जब 24 वर्ष की अवस्था में इनकी मुलाकात जो है दंडी स्वामी पूर्णानंद से हुई थी, जिससे इन्होंने संन्यास की दीक्षा ली और इसके बाद वे दयानंद के नाम से जाने जाने लगे। 1860 में मथुरा में इन्हें नेत्रहीन स्वामी विरजानंद से इन्होंने ज्ञान प्राप्त किया। ठीक है, विरजानंद से जो है इन्होंने ज्ञान प्राप्त किया, जिससे इनका झुकाव जो है आध्यात्म और वेदों की ओर हो गया। तो आपको स्वामी दयानंद सरस्वती के दो गुरुओं के नाम याद रखना है, एक है स्वामी पूर्णानंद और एक है स्वामी विरजानंद। हो सकता है एग्जाम में इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव आ जाए।
इसके अलावा इनके द्वारा जो किए गए महत्वपूर्ण कार्य हैं तो इन्होंने अठारह में धार्मिक कुरीति और आडंबर के विरोध में पाखंड खंडिनी पताका लहराई। और सबसे इम्पॉर्टेंट है जो हर एग्जाम में पूछा जाता है, और अगर हम कहें वन एंड ओनली, अगर आप ये भी पढ़ लेते हैं तो इट विल बी गुड कि 1875 में इन्होंने मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। तो इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी और किस जगह पर की थी तो हमें याद रखना है मुंबई में की थी 1875 में। और 1877 में इन्होंने आर्य समाज का जो मुख्यालय है बाद में फिर लाहौर लेकर आ गए थे। और इन्होंने यहीं पर नारा दिया था जो कि पूछा जाता, कितनी एग्जाम में पूछा जा चुका है, वेदों की ओर लौटो। ठीक है, जो हमारे वेद हैं, ऋग्वेद, हम हमको पता हमारे जो चार वेद हैं, तो वेदों की ओर लोट, लोटो इन्होंने नारा दिया। अर्थात ये वेद पर, पर के प्रति काफ़ी आकर्षित थे और उसको काफ़ी मानते थे उसमें लिखी हुई बातों को, इसीलिए इन्होंने वेदों की ओर लोटो नारा दिया। इसके अलावा इनका एक नारा और भी फेमस है। इन्होंने जो है अंग्रेजी शासन के खिलाफ एक बात और कही थी कि भारत भारतीयों के लिए है। ठीक है, तो इनके दो नारे काफ़ी फेमस है, प्रसिद्ध हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है। अठारह सौ बयासी में इन्होंने गोरक्षा के लिए अभियान चलाया और इन्होंने शुद्धि आंदोलन भी चलाया, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। शुद्धि आंदोलन मतलब कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी दबाव या भय से हिंदू धर्म को छोड़ दिया है तो वो फिर से अपने हिंदू धर्म में वापस आ सकते हैं या आना चाहिए, तो इसके लिए इन्होंने शुद्धि आंदोलन चलाया था। स्वराज शब्द का उपयोग भी इन्होंने किया था तथा स्वदेशी अपनाने और विदेशी का बहिष्कार किया था, जो एक क्रांतिकारी करते हैं बिल्कुल वही इन्होंने करा था। हिंदी को राष्ट्रभाषा सबसे पहले स्वीकार किया, वर्ण व्यवस्था के आधार पर कर्म व्यवस्था पर जोर दिया, अर्थात ये जातिवादी को नहीं मानते थे। दयानंद की परम परिकल्पना में जाति रहित एवं वर्ग रहित समाज, राष्ट्रीय सामाजिक एवं धार्मिक दृष्टि से संयुक्त भारत, विदेशी दासता से मुक्ति एवं संयुक्त राष्ट्र में सॉरी संपूर्ण राष्ट्र में आर्य धर्म की स्थापना की कल्पना जो है सर्वप्रमुख थी। और ये बातें जो इनकी प्रसिद्ध पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश में लिखी हुई हैं। ये हम देख चुके हैं कि इन्होंने वेदों की ओर लोटो नारा दिया था और वेदों को सर्वश्रेष्ठ बताया था और पुराणों की ये अवहेलना करते थे। ये भी हमें याद रखना है क्योंकि पुराणों में जातिवादी का कुछ ज़्यादा ही था तो ये नहीं मानते थे इस चीज़ को, इसलिए पुराणों की अवहेलना करते थे। इन्होंने हिंदू रूढ़िवादिता, जातिगत कठोरता, अस्पृश्यता, मूर्ति पूजा, कर्मकांड, पुरोहितवाद, चमत्कार जैसी चीज़ों में विश्वास जो है नहीं किया। समुद्र यात्रा पर प्रतिबंध जैसी चीज़ों को नहीं मानते थे, उनकी आलोचना करते थे। हिंदू धर्म की परंपरागत जाति प्रथा का भी आलोचना करते थे। आर्य समाज जब इन्होंने स्थापित किया था तो इसमें कुछ विशेष बातें थी, तो यहाँ पर वो लिखी हुई है कि विवाह की न्यूनतम आयु जो है लड़कों के लिए 25 वर्ष और लड़कियों के लिए 16 वर्ष निर्धारित थी।
दयानंद ने हिंदू प्रजाति को बच्चों का बच्चा की संज्ञा दी, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने हिंदू प्रजाति को क्या संज्ञा दी, तो इन्होंने संज्ञा दी बच्चों का बच्चों बच्चों का बच्चा की संज्ञा दी। अंतरजाति विवाह तथा विधवा पुनर्विवाह का समर्थन भी इन्होंने किया, जो कि राम मोहन राय ने भी किया था। शूद्र तथा स्त्रियों को वेद पढ़ने, उच्च शिक्षा प्राप्त करने, यज्ञोपवीत धारण करने तथा अन्य सभी पक्षों से ऊंची जाति या पुरुषों के बराबर दिखाने का, का प्राप्त करने का आंदोलन भी किया। दयानंद सरस्वती ने तत्कालीन समाज सुधारक जो केशव चंद्र सेन, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राणाडे रानाडे देशमुख इत्यादि से संपर्क स्थापित किया था। दयानंद की मृत्यु के बाद उनके आदर्शों को लाला हंसराय, पंडित गुरुदत्त, लाला लाजपत राय एवं स्वामी श्रद्धानंद इत्यादि ने आगे बढ़ाया। इनके द्वारा कुछ प्रसिद्ध लिखी हुई ये किताबें हैं जो हमें याद रखनी है। ये भी हाल फिलहाल में ही MPPSC में पूछी गई थी। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक किसने लिखी है, तो अठारह सौ चौहत्तर में ये जो बुक है स्वामी दयानंद सरस्वती ने लिखी है। इनकी अदर जो अन्य पुस्तकें हैं वो है वेद भाषा की भूमिका, पाखंड खंडन, ये भी हमने इसके बारे में बात करी है, अद्वैत मत का खंडन, वल्लभाचार्य मत का खंडन और पंच महायज्ञ विधि जो है इन्होंने लिखी है। तो ये इनके द्वारा लिखी हुई प्रमुख पुस्तकें हैं। इनकी प्रकृति के आधार पर जो वैलेंटाइन शिरोल है, इनकी एक बुक थी इंडियन अनरेस्ट, इसमें इन्होंने आर्य समाज को भारतीय अशांति का जनक कहा है। किसने? वैलेंटाइन शिरोल ने। तो ये दोस्तों हमने इसमें दयानंद सरस्वती के बारे में वही बातें की जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो आर्य समाज है इसके ऊपर भी हम एक वीडियो लाने वाले हैं जिसमें आर्य समाज की प्रमुख बातों को हम ऐड करेंगे और एग्जाम में इससे क्वेश्चंस आते हैं, मेंस में पूछे जाते हैं, राइट। तो हम हमारा वीडियो जो है आज का यहीं पे समाप्त करते हैं, लेकिन उसके पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आपको करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। Thanks for watching.